यह है Wanbo T four Android projector. ये ऑटो फोकस और ऑटो keystone के साथ आता है। ये एक फुल एच डी projector है, one zero eight zero P के साथ, फोर के सपोर्ट भी करता है। Four fifty A N S I lumens dust proof engine है इसका। डुअल वाईफाई और ब्लूटूथ के साथ, inbuilt one G B RAM और सिक्सटीन जी बी मेमोरी है इसकी। ये डॉल्बी ऑडियो को भी सपोर्ट करता है और ये काफ़ी छोटे साइज़ में काफ़ी अच्छा projector है और ये छोटे से रूम के लिए ऑलमोस्ट टू हंड्रेड इंच तक के स्क्रीन को प्रोजेक्ट कर देता है। ये है इसका वारंटी कार्ड जो आता है एक साल की वारंटी के साथ। ये इसका यूज़र मैनुअल जिसमें बेसिक सेटअप एंड गाइडेंस वगैरह लिखा हुआ है। ये इनबिल्ट स्पीकर्स के साथ है जिसमें दो फाइव what के स्पीकर लगे हुए हैं दोनों साइड में, लेकिन ये इतने पावरफुल नहीं है जितना आप उम्मीद करोगे। ये फाइव what के छोटे छोटे स्पीकर है जो नॉर्मल एक रूम के लिए ठीक है। बेटर होगा आप अगर अपना साउंड सिस्टम या फिर ब्लूटूथ से आप ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं, वो कनेक्ट करेंगे तो ज़्यादा बेटर है। इसमें इनबिल्ट एंड्रॉयड है जो कि नाइन पॉइंट ज़ीरो है। इसमें प्री बिल्ड ऐप्स है Netflix, Prime Video, Play Store. लेकिन इस पर जब मैंने नेटफ्लिक्स चलाया तो वो फुल एच डी में सपोर्ट नहीं किया। आ, वो नॉर्मल किसी अपने पुराने वर्जन्स पे चलता है, लेकिन नेटफ्लिक्स है अंदर। और प्राइम वीडियो पे वीडियो क्वालिटी अच्छी है। यूट्यूब पे मैंने जब वीडियो प्ले किया तो उसमें फोर के पूरा सपोर्ट किया, लेकिन वो प्रॉब्लम नेटफ्लिक्स पे था कि नेटफ्लिक्स पे वो सपोर्ट नहीं कर रहा था बराबर। और इसका वाईफाई काफ़ी अच्छा है, वाईफाई की रेंज भी काफ़ी अच्छी है। और जो डिस्टर्बेंस होता है, जैसे कि हम मैंने दस मीटर तक का ब्लूटूथ स्पीकर रख के ट्राई किया, काफ़ी अच्छा रेंज था ब्लूटूथ का, ऑडियो लैग वगैरह कुछ नहीं मिला, एकदम प्रॉपर चल रहा था। इसके बॉक्स कंटेंट में तो ये चार चीज़ें ही मिलती है, ज़्यादा कुछ है नहीं। और इसका कनेक्शन भी काफ़ी इजी और सिंपल है। आप आराम से इस पर इसे कहीं पे भी लगा के प्लग एंड प्ले कर सकते हो, क्योंकि इसमें ऑलरेडी इनबिल्ट एंड्रॉयड है, तो आपको कुछ कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। सीधा आप अपने वाईफाई से कनेक्ट करके या इंटरनेट से कनेक्ट करके आप डायरेक्ट देख सकते हैं, जो भी ऐप पे आपको मूवी वगैरह देखनी है आप एंजॉय कर सकते हो। जब आप इसको फर्स्ट टाइम स्टार्ट करोगे तभी स्टार्ट में थोड़ा सा आपको लैग देखने मिलेगा, लेकिन वो थोड़े टाइम बाद ठीक हो जाता है। अभी मैं आपको इसका सिंपल कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। नॉर्मली आपको पावर कॉर्ड कनेक्ट करना है पावर सप्लाई में, और इस ये पावर सप्लाई आपको इसके पीछे जस्ट लगा देना है।
फिर बाजू में आप पेन ड्राइव वगैरह से भी मूवी देख सकते हो या एच डी एम आई से आउटपुट ले सकते हो। और ऑक्स इनपुट है, जैसे कि आपको साउंड सिस्टम वगैरह अगर कनेक्ट करना है या हेडफोन कनेक्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। ये इसके साइड में दोनों स्पीकर्स है जो काफ़ी छोटे हैं। ये इसका पावर बटन और इसके फ्रंट में एक छोटा सा कैमरा दिया हुआ है जो कि ऑटो फोकस के लिए यूज़ होता है, वो कॉलिंग वगैरह के लिए नहीं है। अगर आप जब ये स्क्रीन चालू करोगे तो वो प्रोजेक्ट करके प्रॉपर फोकस लेता है। वो फोकस सेट करने के लिए, कीस्टोन करेक्शन करने के लिए वो कैमरा लगाया गया है। और ये मेरी नॉर्मल वॉल पे अभी आपको दिखा देता हूँ इसका आउटपुट कैसा दिखता है। ये ऑटो की करेक्शन लेता है अपने आप, जूम इन जूम आउट खुद ही करता है, ऑटो फोकस खुद ही करता है। और ये इसका होम पेज है। ये लाइट बंद करने के बाद इसका काफ़ी ब्राइटनेस अच्छी है इसकी। अभी ये मेरे कैमरे पे इतना अच्छा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन ये काफ़ी अच्छा है। और इसका ब्राइटनेस मैंने नॉर्मल डे लाइट में भी यूज़ करके देखा था इसको, और ये मैं शाम के तरह शाम के टाइम में ही कर रहा हूँ शूट, तो काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस है इसकी। यहाँ पे इसका ये projector सेटिंग है, यहाँ पे आप अपना ट्राइपॉड पे आप अगर लगाए हो, थोड़ा डिसबैलेंस है तो आप यहाँ से पूरा करेक्ट कर सकते हो हर एक कॉर्नर। जैसे कि अभी मेरा एक लेफ्ट साइड में है जो स्क्रीन बाहर जा रही है, जैसे कि वो मेरे दूसरे वॉल पे जा रही है, तो वो मैं उसको खींच के अंदर ले सकता हूँ, लेफ्ट राइट ऊपर नीचे कहीं से भी मैं पूरा उसको टोटल एडजस्ट कर सकता हूँ, अगर ये मेरे को मैनुअली करना हो तो, नहीं तो वो ऑटोमेटिकली भी कर लेता है। ये इसका ऑटो फोकस। और अगर आपने कहीं ऊपर थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है और आपको एडजस्ट नहीं कर, मतलब आपको अगर एडजस्ट करना है तो ये ऑटोमेटिकली वो एडजस्ट कर लेता है। और नीचे जो लास्ट ऑप्शन है जूम का, अगर आपको स्क्रीन बड़ी छोटी करनी है तो भी आप यहाँ से कर सकते हो डायरेक्टली। ये मैंने रिमोट से किया है, उसको फोकस कर रहा हूँ, आप रिमोट से भी कंट्रोल कर सकते हो उसका फोकस।
इसमें एक अच्छा है कि इसमें जो फोकस कंट्रोल है वो रिमोट पे भी दिया गया है। रिमोट पे दो बटन है प्लस माइनस के, आप उधर से फोकस पूरी तरह कंट्रोल कर सकते हो। ये इनपुट है, H D M I input, pen drive वगैरह आपका जो भी है वो आप यहाँ से सोर्स सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपने पेन ड्राइव वगैरह कनेक्ट किया है या हार्ड ड्राइव वगैरह, तो आपको सारी फाइल यहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो। और Wanbo मैंने देखा है इसके प्रीवियस वर्जन में भी कि Wanbo update देते रहता है, जो भी इसका नया अपडेट आएगा वो आपको मिलते रहेगा। यहाँ से आप अपना ब्लूटूथ स्पीकर, जो हेडफोन कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेज है, आपको जो लैंग्वेज पसंद हो उसमें आप अपना लैंग्वेज सेटिंग कर सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे कुछ और बेसिक सेटिंग्स है। यहाँ पे आप पिक्चर, ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट वगैरह सब अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इसमें बहुत सारे ऑप्शन है। इस पर मैंने मैच वगैरह भी देखे जो दो तीन घंटे के ऊपर मैंने ये projector को चलाया था, लेकिन इसकी वॉइस जो है, जैसे कि अगर एक रूम में आप रात में अगर projector चला रहे हो तो इसके फ़ैन की आवाज़ नहीं आती है, बहुत साइलेंट है, बहुत साइलेंटली चलता है ये। इसके बैक से ये हवा अंदर लेता है और फ्रंट से ये आगे हवा छोड़ देता है, जहाँ से आपको गर्म हवा फील होगी। लेकिन ये इतना ज़्यादा गर्म भी नहीं होता और एकदम नॉइजलेस है, इसमें आवाज़ ज़रा भी नहीं आती, आपको मालूम भी नहीं पड़ेगा कि उसमें वो projector चल रहा है रूम के अंदर।
ये स्क्रीन मिररिंग को भी सपोर्ट करता है, आप अपना स्क्रीन कास्ट वगैरह यूज़ कर सकते हो। और आपको थोड़ा सा लैग देखने मिलेगा उसमें जब आप स्क्रीन कास्ट करते हो तो। और इसमें प्ले स्टोर दिया हुआ है, तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है जो टीवी, जैसे कि अपने टीवी पे जो भी ऐप सपोर्ट करते हैं तो इसके प्ले स्टोर में वो सब ऐप नहीं मिलेंगे जो आप फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। इसका अलग इंटरफेरेंस होता है, तो अलग इंटरफेरेंस के हिसाब से जो टीवी पे सपोर्ट करने वाले ऐप्स होते हैं वो आपको प्ले स्टोर में मिल जाएंगे इजीली। ऑलमोस्ट इस पे सारे O T T apps available है। इस पे मैंने मेरे ही वीडियो प्ले करके देखे, तो अभी मैंने नॉर्मल वॉल को प्रोजेक्ट किया हुआ है, तो इसके लिए मुझे कलर डिफरेंस काफ़ी मिल रहा है। मैं एक बार इसका प्रॉपर, मैंने एक ग्रे स्क्रीन देखा हुआ है, वो ग्रे स्क्रीन लेने के बाद उसका भी मैं एक बार टेस्ट डालूंगा, उसका भी वीडियो बना के डालूंगा कि एक्चुअल स्क्रीन पे इसका कलर आउटपुट कैसा है, तो उस पर आपको ज़्यादा दिखेगा अच्छे से क्लियर कि इसका कलर वगैरह कैसा है, कैसा ब्राइटनेस है। अभी फ़िलहाल तो मैं अगर घर में देख रहा हूँ अभी तो मेरे को बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन ये कैमरे पे उतना अच्छा नहीं दिखेगा। Wanbo के वैसे तो और भी projector है, जैसे कि एक तेरह चौदह हज़ार का भी है, उसमें वो भी android projector ही है, लेकिन उसमें ऑटो की कलेक्शन वगैरह नहीं है, ऑटो फोकस नहीं है। और इस आ, और जो मैंने लिया है ये Wanbo T four, ये मेरे को अमेज़न पे पड़ा कुछ ट्वेंटी थ्री थाउजेंड में। अभी सेल चल रहा है तो उसमें थाउजेंड रुपीज़ का कूपन भी था, तो मेरे को ट्वेंटी थ्री थाउजेंड में गिरा। इसका एक और अपर वर्जन भी आता है और वो कुछ आता है तीस हज़ार के आसपास। मैं बहुत टाइम से वेट कर रहा था इस projector के लिए। पहले ये बैंगलोर वगैरह से मंगाना पड़ता था तो मुझे बहुत रिस्की लगता था, लेकिन ये अभी अमेज़ोन पे और इसकी वेबसाइट भी इंडिया में है, तो आप इनके वेबसाइट पे भी गो थ्रू करके वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हो। वहाँ पे भी डिस्काउंट कूपन चलता है कुछ five percent ten percent off का, तो आप वहाँ से भी इसको चेकआउट कर सकते हो। इसका ओवरऑल फिनिश वगैरह काफ़ी अच्छा है, काफ़ी लाइट वेट है। मुझे इसका डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया। एक चीज़ मिस करता हूँ जो इसमें एक हैंडल होना चाहिए, जो इसके अपग्रेडेड वर्जन में है। अगर आपको भी अपने घर पे थिएटर वाली फील लेनी है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो, इसको देख देख सकते हो। काफ़ी अच्छा और सस्ता projector है, मुझे तो काफ़ी पसंद आया ये, इसके लिए मैंने इसे बाई किया।
अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना और कुछ भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करना।